और प्रदेश के सियासी संग्राम से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण खबर आपको बता दें, विधानसभा सत्र आहूत करने का मामला राजभवन ने भेजा सरकार को जवाब, अभी भी नहीं दी गई है सत्र बुलाने को लेकर मंजूरी। जी हां, लेटेस्ट अपडेट, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी राज्यपाल कलराज मिश्र से इस संबंध में मुलाकात की, लेकिन अभी भी नहीं दी गई है सत्र बुलाने की अनुमति। फिलहाल ये जानकारी निकलकर सामने आ रही है। दरअसल विधानसभा का सत्र आहूत करने का मामला तीन दफा यहां प्रस्ताव भेजा गया। राजभवन ने सरकार को वापस से जवाब भेज दिया है, जहां पर अभी भी सत्र बुलाने को लेकर मंजूरी नहीं दी गई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने खुद भी कुछ देर पहले राजभवन पहुंचकर मुलाकात की कलराज मिश्र से। और बात करें विधानसभा सत्र किस प्रकार से अभी इस वक्त के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और इसलिए भी हो जाता है क्योंकि प्रदेश में कोरोना के इस संकट काल में प्रदेश सरकार ने जितना भी कार्य किया उसको भी विधानसभा के पटल पर बताने का मौका विधानसभा सत्रों में मिलेगा और आगे की रणनीति और सुझाव भी लेने की कोशिश की जाएगी बाकी लोगों से। लेकिन यहाँ पर तीसरी दफा सरकार को जवाब भेज दिया है राजभवन से, अभी भी विधानसभा का सत्र बुलाने को लेकर मंजूरी नहीं मिल पाई है। राजभवन ने आज फिर से लौटा दी है जो फाइल है। तीसरी बार राजभवन की ओर से ये फाइल लौटाई गई है और फिलहाल क्या इनमें आपत्तियां तीसरी फाइल में दर्ज कराई गई उसका अभी खुलासा होना बाकी है। कैबिनेट के अनुमोदन के बाद में विधानसभा सत्र बुलाने के लिए जो प्रस्ताव रखा गया था उसके लिए तीसरी दफा भी और केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में एक बड़ा फैसला इस संबंध में हुआ। आपको बता दें कि एचआरडी मंत्रालय का नाम शिक्षा मंत्रालय।